जय हिंद दोस्तों, जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप सब? आप सबका फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel set Shivam education पर। ये जो वीडियो है हमारी वो है msbu यानी कि महाराजा सूरजमल ब्रज विश्वविद्यालय के लिए है, ठीक है, भरतपुर। क्लास हमारी रहेगी B A first year, जो सब्जेक्ट है वो रहेगी हमारी English Literature. सब्जेक्ट क्या रहने वाली दोस्तों? English Literature. आज हम देखेंगे Most Important Questions. क्या देखेंगे दोस्तों? Most important questions. First paper की आज हम बात करेंगे। आपके दो पेपर होते हैं, poetry and drama first paper, और सेकंड पेपर होता है प्रोज एंड फिक्शन का। दो पेपर आपके होते हैं। आज की वीडियो में हम जो है फर्स्ट पेपर के ऊपर जो है बात करने वाले हैं दोस्तों। टाइम आपका रहेगा तीन घंटे का, ठीक है। आज की वीडियो को मैं शुरू करूं उससे पहले आपको एक बात बता दूं कि आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इसमें मैं आपको क्वेश्चंस के साथ-साथ उनके आंसर्स बताने की भी कोशिश करने वाला हूं पूरी पूरी, ठीक है। क्वेश्चंस तो बताऊं, बताऊंगा ही बताऊंगा कि ये इंपॉर्टेंट है, उसके साथ-साथ आंसर्स भी आपको जो है पता चलने वाले हैं। दोस्तों हमारा जो आज का पहला क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर वन एक्सप्लेनेशंस का, ठीक है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारे जो सिलेबस में से आठ एक्सप्लेनेशंस पूछी जाएँगी और उनमें से कोई चार को हमें हल करना है। आठ में से चार एक्सप्लेनेशंस हमें सॉल्व वहां पे लिखकर आनी है। तो यहाँ पे मैंने एक पहले तो नोट लिखा है छोटा सा एडवाइस के तौर पर कि कम से कम पिछली सालों के प्रश्न पत्रों के एक्सप्लेनेशंस पढ़ लें और लिख लिख कर ज्यादा से ज्यादा जो है वो अभ्यास करें, ठीक है दोस्तों। यानी जो एक्सप्लेनेशंस हैं वो आप याद नहीं कर सकते, एक्सप्लेनेशंस जो हैं वो आप याद नहीं कर सकते, आपको जो है लिख लिख कर ही उनका जो है अभ्यास करना पड़ेगा दोस्तों। अब मैं यहाँ पे आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के माध्यम से कुछ महत्वपूर्ण एक्सप्लेनेशंस को बताने का प्रयास करूंगा। जैसे देखो क्वेश्चन आपके दो हज़ार उन्नीस के क्वेश्चंस देखते हैं सबसे पहले एक्सप्लेनेशंस में, ठीक है, दो हज़ार उन्नीस के। तो क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से वहां पे लिखा हुआ आता है कि explain with reference to context any four of the following extracts adding critical notes wherever necessary.
यानी नीचे लिखे हुए एक्सट्रैक्ट्स में से किन्हीं चार की संदर्भ और जो रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट सहित व्याख्या कीजिए और जहां पे भी जरूरत पड़े वहां पे क्रिटिकल नोट्स को ऐड कीजिए। ठीक है, यानी जो एक्सप्लेनेशंस होती हैं, चाहे कोई सी भी एक्सप्लेनेशन हो, उसको हमें चार पॉइंट्स में डिवाइड करके लिखना होता है। ठीक है, यहाँ पे मैं आपको लिखने का तरीका भी एक फोटो के माध्यम से बताऊंगा कि किस प्रकार से आपको जो है एक्सप्लेनेशन लिखनी चाहिए। फर्स्ट एक्सप्लेनेशन है यहाँ पे कि what more miraculous thing may be told that fire which all things melts should harden ice and ice which congealed with senseless cold should kindle fire by wonderful device. Such is the power of love in gentle mind that it can alter all the course of kind. ये जो एक्सट्रैक्ट है या फिर ये जो स्टेंजा है, ये आपका किस पोयम में से लिया गया है? ये आपका लिया गया है आइस एंड फायर पोयम में से, जो कि किसके द्वारा लिखा गया है? एडमंड स्पेंसर के द्वारा लिखा गया है। एडमंड स्पेंसर जो हैं एक प्रमुख कवि हैं एलिजाबेथन युग के। ठीक है, एलिजाबेथन युग के एक प्रमुख कवि हैं एडमंड स्पेंसर। ठीक है, ये जो आइस एंड फायर पोयम है ये 1595 में, ठीक है, 1595 में लिखी गई थी और यह एक सोनेट है। आइस एंड फायर जो पोयम है यह एक सोनेट है। ठीक है, एडमंड स्पेंसर का जो सोनेट्स लिखी हैं एडमंड स्पेंसर ने, उसको एक कलेक्शन उन्होंने बनाया है, उसका नाम दिया है एमोरेटी। क्या दिया है नाम? एमोरेटी जो है नाम दिया है, और जो कि 1595 में ही पब्लिश हुई थी। ठीक है, इस कलेक्शन का जो टाइटल है, ठीक है, वो कहाँ से लिया गया है? एमोरेटो शब्द से लिया गया है, A M O R E double T O. ठीक है, जिसका मतलब होता है the representation of Cupid in a work of art. ठीक है दोस्तों, यानी मेन चीज आपको ये याद रखनी है कि यह एक सोनेट है जो पोयम है आइस एंड फायर। ठीक है, इसको जो है एमोरेटी नामक सोनेट के कलेक्शंस में रखा गया है पोएम को ये। और जो एमोरेटी कलेक्शन है पोएम का, उसमें टोटल 89 सोनेट्स हैं। कितनी सोनेट्स हैं? 89 सोनेट्स हैं और उनमें से ये 30वां स्थान रखती है। तो यहाँ पे मैं इसका जो एक्सप्लेनेशन आपके सामने लिखा हुआ है, what miraculous thing may be told, इसका हिंदी अर्थ करके बता रहा हूँ कि इससे भी और अधिक चमत्कारी बात क्या कही जा सकती है। ठीक है, कवि कहता है, एडमंड स्पेंसर कवि जो है वो कहते हैं कि इससे अधिक चमत्कारिक बात और कोई नहीं कही जा सकती कि जो that fire which all things melts should harden ice, यानी जो फायर है, जो कि फायर जो है सभी चीजों को मेल्ट कर देती है, पिघला देती है, वो आइस को जो है वो पिघला नहीं रही है, हार्डन कर रही है। हार्डन मतलब सॉलिड बना रही है, कठोर कर रही है। ठीक है दोस्तों, थर्ड लाइन है and ice which congealed. Congealed का अर्थ होता है दोस्तों फ्रीज यानी फ्रोज, जमाना। ठीक है, आइस जो जमा देती है सभी चीजों को, विद सेंसलेस कोल्ड। सेंसलेस का अर्थ है अत्यधिक और कोल्ड मीन्स बर्फ से। जो आइस सभी चीजों को अत्यधिक बर्फ से जमा देती है, ठीक है, वो क्या कर रही है? Should kindle fire by wonderful device, आश्चर्यजनक तकनीक के माध्यम से फायर को प्रज्वलित कर रही है, फायर को जला रही है। यानी कवि कहना चाहते हैं कि जो आइस है वो तो फायर को प्रज्वलित कर रही है जमाने के स्थान पर, और जो फायर है जो कि सभी चीजों को पिघला देती है वो आइस को पिघलाने के स्थान पर क्या कर रही है, उसको कठोर कर रही है। तो जो एंड की दो लाइंस हैं, such is the power of love in gentle mind that it can alter all the course of kind. यह ये जो दो लाइंस हैं ये कपलेट है, कपलेट मतलब दोहा है। ठीक है, यहाँ पे जो आइस और फायर टर्म है ना वो मेटाफोरिकली यूज्ड किए गए हैं। और एंड की जो दो लाइनें हैं कि such is the power of love in gentle mind, यानी जेंटल मीन्स कॉमन मैन, ठीक है, मनुष्य के मस्तिष्क में जो प्यार की शक्ति है वो चेंज कर सकती है। Alter, A L T E R, alter का अर्थ है change. It can change all the course, course में से यहाँ पे अर्थ है मार्ग, ठीक है, दयालुता के मार्ग को चेंज कर सकती है। यानी जो लव है वो एक चमत्कार है अपने आप में, ठीक है, और ये जो लव है वो प्रकृति के नियमों को भी चेंज करने का शक्ति रखता है। Love can change the way of the world as well. जो लव है वो दुनिया के रास्तों को भी चेंज कर सकता है। ये जो लाइंस हैं आपकी पोएम की, ये कवि के, कवि के प्यार की शक्तियों में विश्वास को उजागर करती हैं। These lines reveal Spenser's faith in the powers of love. तो इस एक्सट्रैक्ट के लिए इतनी एक्सप्लेनेशन मेरे हिसाब से काफी है। अब हम बात करते हैं दूसरी एक्सप्लेनेशन पर। डियर लर्नर्स, हमारा थर्ड स्टेंजा है जो बीए 2019 और उसके साथ साथ BA BEd part first examination 2021 में भी पूछा गया था, और वो है his state is kingly, thousands at his bidding speed and post over land and ocean without rest, they also serve who only stand and wait. ठीक है, ये जो स्टेंजा है, ये जो लाइंस हैं, ये ऑन हिज ब्लाइंडनेस पोएम से ली गई हैं, जिसके पोएट हैं जॉन मिल्टन। जिसके पोएट कौन है दोस्तों? जॉन मिल्टन पोएट हैं। तो ये जो पोएम है आपकी ऑन हिज ब्लाइंडनेस, ये एक सोनेट है। सोनेट भी दो प्रकार की होती है मुख्य रूप से, शेक्सपियरियन सोनेट और इटालियन सोनेट। तो ये जो पोएम है ये इटालियन सोनेट है। जो सोनेट है ये इटालियन सोनेट, यह ऑटोबायोग्राफिकल सोनेट है, यानी कवि ने अपने बारे में स्वयं लिखी है ये कविता। ठीक है, ये जो पंक्तियां आपको दिख रही हैं हिज स्टेट इज किंगली से लेकर के और who only stand and wait तक, ये पोयम की कॉन्क्लूडिंग लाइंस हैं। These are the concluding lines, यानी अंतिम पंक्तियां हैं। मिल्टन की जो सोनेट है ऑन हिज ब्लाइंडनेस, उसकी ये अंतिम पंक्तियां हैं दोस्तों।
तो दोस्तों इसकी जो कहानी है जॉन मिल्टन की वो कुछ इस प्रकार है कि जो जॉन मिल्टन है वो अपनी आई साइट खो देता है, ठीक है, अपनी आई साइट खो देने के बाद, और वो भी at the early age of 44, यानी 44 साल की उम्र पर वो अपनी आई साइट खो देता है। और फिर जो वह परेशानी या व्यथा महसूस करता है उसको अभिव्यक्ति प्रदान की गई है इस पोयम में, ठीक है। तो वो कह रहा है, इन लाइंस का अर्थ देख लेते हैं अब कि his state is kingly. His में एच जो है वो कैपिटल है, इसका मतलब है कि ये गॉड के लिए प्रयुक्त हुआ है शब्द। तो हिज स्टेट, स्टेट का यहाँ पे अर्थ है दोस्तों राज्य, साम्राज्य, एम्पायर। इज किंगली, किंगली का अर्थ है यहाँ पे शाही या फिर रॉयल, यानी कवि कहता है कि उसका साम्राज्य शाही है, रॉयल है, ठीक है। किसका? गॉड का। गॉड का साम्राज्य शाही है। Thousands at his bidding speed, thousands यानी यहाँ पे अर्थ है हजारों सेवक, at his bidding speed, bidding यानी होता है आदेश या कमांड, स्पीड मतलब रेडी, तत्पर, तैयार जो है वो खड़े रहते हैं, गतिशील हो जाते हैं, ठीक है, बिकम एक्टिव, ठीक है। एंड पोस्ट, पोस्ट में तैनात हो जाना, तैनात हो जाते हैं, take positions over land and ocean without rest, ठीक है, भूमि पर और जल में दोनों जगह तैनात हो जाते हैं हजारों सेवक उसके आदेश मात्र से, ठीक है, विदाउट, विदाउट रेस्ट, बिना विश्राम के, ठीक है, विश्राम भी नहीं लेते। दे, ये जो डेट लिखा हुआ है ये गलत है यहाँ पे, ये है they also serve who only stand and wait, वे तो केवल भगवान की सेवा करते हैं, खड़े रहते हैं और अपनी बारी का इंतजार, अपने समय का इंतजार करते हैं। तो इसका इस प्रकार एक्सप्लेनेशन लिखा जा सकता है कि जो गॉड का एम्पायर है वो किंगली है, यानी the empire of God is royal, God is the supreme ruler of this world. जो गॉड है वो इस दुनिया का सुप्रीम रूलर है, सर्वोच्च शासक है। There are thousands and thousands of servant in his court who are always ready to serve him.
उसके पास हजारों सेवक हैं उसके दरबार में जो उसकी सेवा करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। To have a single command of God, ठीक है, गॉड की एकमात्र आदेश पर दे कम इनटू एक्शन, वे गतिशील हो जाते हैं। And take their positions on the earth and ocean both, ठीक है, भूमि और जल दोनों में अपनी पोजीशंस ले लेते हैं। विदाउट एनी रेस्ट, बिना किसी विश्राम के। The devotees of God who only stand in his court, यानी जो गॉड के भक्त हैं वो उसके दरबार में केवल खड़े रहते हैं। विद फोल्डेड हैंड्स, अपने हाथों को जोड़े हुए। वेटिंग फॉर हिज ऑर्डर्स, उसके आदेशों की जो है प्रतीक्षा करते हुए। एंड ऑल्सो सर्व हिम, उसकी सेवा करने के लिए भी। ऑल्दो, यद्यपि they may have no opportunity to do so. तो ये जो पंक्तियां हैं, लाइंस हैं, ये कवि का गॉड में जो फेथ है, विश्वास है, उसको उजागर करती हैं, ठीक है। और ये जो लाइन है ना, they also serve who only stand and wait, ये जो लाइन है ये हाईली जो है प्रोवर्बियल है, कहावत में है, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से इसका जो है एक्सप्लेनेशन लिखा जाएगा। चार पॉइंट्स बना के जो है एक्सप्लेनेशन लिखेंगे। रेफरेंस यानी प्रसंग, कॉन्टेक्स्ट फिर संदर्भ, एक्सप्लेनेशन फिर व्याख्या, फिर क्रिटिकल नोट्स, ठीक है। इस तरह चार पॉइंट बना के इसकी जो है एक्सप्लेनेशन लिखी जाएगी। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आशा करता हूं आपको जो है समझ में आ रहा होगा। फोर्थ हमारा स्टेंजा है कि little learning is a dangerous thing. तो इसकी जो फर्स्ट लाइन है यही जो है पोएम का नाम है, ठीक है, a little learning is a dangerous thing. इस पोएम को किसने लिखा है? अलेक्जेंडर पोप ने लिखा है। अलेक्जेंडर पोप ऑगस्टन एज के इमॉर्टल पोइट्स और सैटायरिस्ट्स में से एक माने जाते हैं, प्रमुख माने जाते हैं, ठीक है। ये जो पोएम है a little learning is a dangerous thing, ये किस में से ली गई है? एन एसे ऑन क्रिटिसिज्म में से जो है वो ली गई है। ये जो पोएम है एन एसे ऑन क्रिटिसिज्म में से ली गई है, पोएटिक एक्सट्रैक्ट है और इसका जो मूल भाव है पोएम का वो ये है कि perilous consequences of inadequate learning, यानी अपर्याप्त ज्ञान के खतरनाक परिणाम, ठीक है, dangerous consequences of inadequate learning. तो ये इसका जो है थीम है एक तरह से। तो आइए अब इस पोएम को थोड़ा पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। ये बात ध्यान रखें कि Alexander Pope is the greatest poet of Augustan age. तो a little learning is a dangerous thing, कवि कहता है अपने पाठकों को संबोधित करते हुए कि अल्प ज्ञान रखना, ठीक है, लिटिल लर्निंग यानी अल्प ज्ञान रखना घातक हो सकता है। ठीक है, इसको मैं एक एग्जाम्पल की तरह आपको समझाता हूँ कि कैसे जो है अल्प ज्ञान रखना घातक हो सकता है। कि जो टीचर है यदि उसके पास कंप्लीट नॉलेज नहीं है, ठीक है, अपर्याप्त ज्ञान उसके पास है, तो वो अपने स्टूडेंट्स को सही ढंग से पढ़ाने में असफल होएगा और क्या करेगा, अपने स्टूडेंट्स को मिसगाइड करेगा। उसी प्रकार दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, एक डॉक्टर है जिसको कंप्लीट नॉलेज नहीं है अपने विषय के बारे में, तो वो अपने पेशेंट्स की लाइफ को खतरे में डालने का कार्य करेगा। इसीलिए कवि कहता है कि ड्रिंक डीप और taste not the Pierian spring. देखो पायरन स्प्रिंग जो है वैसे तो एक पवित्र झरने को कह सकते हैं, लेकिन इसका जो मूल अर्थ है वो है ज्ञान रूपी पवित्र जल को, ज्ञान रूपी पवित्र जल को या तो ड्रिंक डीप, गहरा पान करो अर्थात कंप्लीट नॉलेज रखो, ठीक है, और टेस्ट नॉट, टेस्ट नॉट यानी स्वादी मत चखो, अर्थात उसके बारे में उस फील्ड में अपना हाथ दो ही मत, ठीक है। ड्रिंक डीप का अर्थ था गहरा ज्ञान प्राप्त करो। और दीज शैलो ड्रॉट्स, शैलो का मतलब है छिछले, ड्रॉट्स मतलब घूंट, इंटॉक्सिकेट में मदहोश करते हैं, माइंड मतलब मस्तिष्क को। तो ये जो छिछले घूंट होते हैं वो यानी छिछला ज्ञान, अल्प ज्ञान, इंटॉक्सिकेट द ब्रेन। यदि एक व्यक्ति के पास शैलो नॉलेज है तो वो व्यर्थ है, क्योंकि शैलो नॉलेज ब्रेन को इंटॉक्सिकेट करता है, ठीक है। And drinking largely sobers us again, और ड्रिंकिंग लार्जली गहराई से जो है ड्रिंक करना, सोबर्स यानी सीरियस बनाना, सोबर मतलब सीरियस, और जबकि डीप नॉलेज रखना मनुष्य को सीरियस बना देता है। इसीलिए कवि कहता है कि एक व्यक्ति को कंप्लीट नॉलेज रखनी चाहिए, क्योंकि जो कंप्लीट नॉलेज है, डीप नॉलेज है, वो हमेशा सीरियसनेस प्रदान करती है। ठीक है, ये जो क्वेश्चन है बीए बीएड एग्जामिनेशन 2021 में भी पूछा गया था। तो दोस्तों नेक्स्ट हमारा स्टेंजा है fifth, Who was it that came to me in boat made of dream fire with his flame brow and his sun gold body? Melted was the silence into a sweet secret murmur. Do you come now? Is the heart's fire ready? ये जो स्टेंजा है, स्टेंजा देखो ये जो है फोर लाइंस का है, है ना। तो फोर लाइंस के स्टेंजा को क्या बोलते हैं लिटरेचर में? क्वाट्रेन बोलते हैं, क्वाट्रेन। तो ये जो प्रस्तुत क्वाट्रेन है वो लिया गया है एक्सप्लेनेशन के लिए किस पोयम से? द ड्रीम बोट पोयम से लिया गया है, जिसके पोइट कौन है? जिसके पोएट हैं श्री अरविंदो घोष, श्री अरविंद घोष। तो जो कवि है इस पोयम में वो साधना की अवस्था में एक सपना देखता है जिसमें वो एक ड्रीम बोट में, ठीक है, किसी ल्यूमिनस बीइंग को आते हुए देखता है। तो ये जो है कवि की एक स्वप्न में आध्यात्मिक यात्रा है। कवि कहता है Who was it that came to me in boat made of dream fire, यानी who was it, वह कौन था, that came to me जो मेरे पास आया, in boat नाव में, made of dream fire जो किससे बनी हुई थी, ड्रीम फायर से बनी हुई थी। तो जो कवि है वो अपने विचार रखता है किसी अज्ञात ल्यूमिनस फिगर यानी जो ज्योतिर्मय आकृति की तरफ जो उसके पास आता है एक ड्रीम फायर से बनी हुई नाव में, ठीक है। With his flame brow and his sun gold body, जो उसका फ्लेम ब्रो यानी जो ब्रोमिस फेस, ब्रोमिस फेस और फ्लेम मिस है आग की लपटों की तरह चमकते हुए। फ्लेम मिस क्या होता है? आग की लपटें होती हैं, तो आग की लपटों की तरह चमकते हुए चेहरे के साथ आया। और सन गोल्ड बॉडी, और उसकी जो बॉडी थी वो कैसी थी? गोल्डन कलर की, जिस प्रकार सूर्य की किरणें होती हैं। Sun gold body golden like the rays of the sun, यानी जो ल्यूमिनस फिगर उसके पास आया था उसका जो फेस था वो ग्लोइंग था, जैसे कि लाइक फ्लेम्स ऑफ फायर, और उसकी जो बॉडी थी, his body is sun gold, ठीक है। मेल्टेड मीन्स डिसअपियर्ड। जब उस कवि ने एक स्वीट एंड मिस्टीरियस मर्मर को सुना, शांति जो चारों कवि के चारों तरफ फैली हुई थी शीघ्र ही खो गई। डू यू कम नाउ, क्या तुम आ गए हो? Is the heart's fire ready. जो कवि है वो ल्यूमिनस फिगर से प्रश्न पूछता है कि क्या वह उसे स्वीकार करने के लिए तैयार है, एक जलते हुए हृदय के साथ, एक अभिलाषा के साथ उसे स्वीकार करने के लिए। तो ये था इसका जो लाइंस हैं वो बहुत हाईली मिस्टिक हैं, अत्यधिक रहस्यमयी हैं, और ये जो लाइंस हैं वो अल्टरनेट राइम में लिखी हुई हैं। इनकी जो राइम है वो है ए बी ए बी, ठीक है। देखो फायर मरमर ए ए और बॉडी रेडी बी बी, ठीक है, A B A B alternate rhyme में ये जो लाइंस हैं वो लिखी हुई हैं। तो दोस्तों हमारा जो सिक्स्थ स्टेंजा है वो है come out of thy meditations and leave aside thy flowers and incense, what harm is there if thy clothes become tattered and stained, meet him and stand by him in toil and in sweat of thy brow. ये जो लाइंस हैं वो लीव दिस चांटिंग पोयम की कंक्लूडिंग लाइंस हैं, यानी अंतिम पंक्तियां हैं, ठीक है। और ये जो पोयम है लीव दिस चांटिंग, ये किसने लिखी है? रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखी है। ये जो पोयम है वो एक हिम है, H Y M N, hymn means भजन, ठीक है। और ये जो source of the poem is Gitanjali, Gitanjali से ये जो पोयम है वो ली गई है। गीतांजलि में जो है 103 पोयम है, 103, उनमें से ये जो 11वीं पोयम है उसका ये इंग्लिश ट्रांसलेशन है दोस्तों। इसमें रविंद्रनाथ टैगोर जी मूर्ति पूजा का विरोध करते हैं। तो आइए इनको पढ़ते हैं। Come out of thy, thy means होता है योर, ठीक है, इसमें दाई का चार बार प्रयोग हुआ है, तो दाई का मतलब है योर। तो वो कहते हैं कि come out of your meditations. कवि जो है लोगों को सलाह देते हैं कि come out of your meditations, अपने चिंतनों से बाहर निकलो, एंड लीव असाइड, और छोड़ दो। लीव का मतलब यहाँ पे है दोस्तों छोड़ दो। किसको छोड़ दो?
अपनी फ्लावर्स को और इंसेंस, फ्लावर्स में फूलों को, इंसेंस में अगरबत्तियों को, ठीक है, धूप बत्तियों को, इनको छोड़ दो या फेंक दो, जिनको कि मंदिरों में जलाया जाता है। देवी देवताओं को खुश करने के लिए फूलों को चढ़ाया जाता है, ठीक है, और इंसेंस स्टिक्स को, धूप बत्तियों को, अगरबत्तियों को जो है जलाया जाता है मंदिरों में देवी देवताओं को खुश करने के लिए। तो इनको जो है फेंक दो या छोड़ दो और अपने चिंतनों से जो सॉलिटरी मेडिटेशंस आप लोग करते हो, एकांत चिंतन जो आप करते हो, उनसे बाहर आ जाओ। What harm is there if your clothes become tattered and stained. What harm is there, यहाँ पे क्या हानि है यदि तुम अपने कपड़ों को टैटर्ड यानी जर्जर और स्टेन्ड मीन्स धब्बे या गंदे बना लोगे। टैगोर हैं वो मंदिरों में बैठे हुए लोगों को कहते हैं कि उनको जो है पूजा की जो झूठी परंपराएं हैं उनको त्याग देना चाहिए और हार्ड वर्क में स्वयं को बिजी रखना चाहिए, लाइक अ टिलर, एक परिश्रमी व्यक्ति की तरह, और अ पथ मेकर, मार्ग निर्माता की तरह। देयर इज नो हार्म, यहाँ कोई हानि नहीं है यदि आपके जो कपड़े हैं वो जर्जर या धूल मट्टी से गंदे हो जाएंगे, ठीक है। Meet him and stand by him, कवि कहते हैं कि मिलो उससे जाकर के और स्टैंड बाय हिम और उसके साथ जाकर के खड़े हो जाओ, यानी कि उनको जाना चाहिए हार्ड वर्किंग पीपल के पास और गॉड से मीट करना चाहिए, गॉड से मिलना चाहिए इन देयर लेबर, उनके परिश्रम में, उनके पसीने में, जो वो अपने सर्वाइवल के लिए बहाते हैं पसीना। And in sweat of your brow, और वो लोगों को, लोगों से कहते हैं कि उन्हें भी पसीना बहाना चाहिए, अर्थात मेहनत करनी चाहिए, परिश्रम करना चाहिए। Only then true deliverance can be achieved, इसी माध्यम से जो है सच्चे मोक्ष पाया जा सकता है। तो ये जो है कवि ने कहा है लीव दिस चैंटिंग पोएम से। लीव दिस चैंटिंग पोएम का अर्थ दोस्तों कि मंत्रोच्चार करना छोड़ दो, चैंटिंग मतलब मंत्र जपना छोड़ दो, लीव मीन्स गिव अप। तो ये जो पोएम है leave this chanting is composed by R N Tagore. तो डियर फ्रेंड्स, आशा करता हूँ जो एक्सप्लेनेशंस की मैं जो व्याख्या कर रहा हूँ या हिंदी अर्थ आपको जो भी कुछ बता रहा हूँ वो आपके समझ में आ रहा होगा और आपकी जो है निश्चित रूप से हेल्प हो रही होगी।
तो दोस्तों ये जो सेवंथ और एट्थ क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं कि सेवंथ है sweet sweet are the uses of adversity which like the toad ugly and venomous से लेकर के I would not change it तक, ये जो है एज यू लाइक इट जो ड्रामा है विलियम शेक्सपियर का उसमें से लिया गया है। सीन फर्स्ट है और एक्ट जो है वो सेकंड है, एक्ट सेकंड है, उसमें से ये जो स्टेंजा है लिया गया है। तो इसकी जो एक्सप्लेनेशन है वो हमें करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि as you like it drama को कोई भी डिटेल्ड स्टडी उसकी जो है नहीं करता है। और जो बाकी बचे छह एक्सप्लेनेशन में उनमें से कोई आप चार कर सकते हो आराम से। और ये जो एट्थ वाला है, no no Orlando men are April when they woo, December when they wed, maids are May when they are maids, but the sky changes when they are wives. ये जो ऑरलैंडो आ गया इसमें, ये भी आपका विलियम शेक्सपियर का जो ड्रामा है एज यू लाइक इट उसमें से ही लिया गया है। और सीन फर्स्ट है और एक्ट फोर्थ है, ठीक है, उसमें से ये जो है वो लिया गया है। तो इसकी हम एक्सप्लेनेशन जो है नहीं करेंगे। अब हम बात करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर 2022 में जो एक्सप्लेनेशंस पूछे गए थे उनकी बात करेंगे, ठीक है।